Hello everyone, I welcome again to all of you in my B tutorial classes success in teaching field. हम लोग डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए थे 2019 के सारे क्वेश्चन और 2018 के सारे क्वेश्चन मैंने आपको एक्सप्लेनेशन के साथ हिंदी में, इंग्लिश में सारे एक्सप्लेनेशन के साथ, मटेरियल के साथ लेक्चर आपको प्रोवाइड करा दिया है। वो अगर वीडियो नहीं देखा है तो आप जाकर के एक बार देख लें। अब हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं 2017 में जो क्वेश्चन पूछा गया है। 2017 के सारे क्वेश्चन डिस्कस करने के बाद अब हम चौथे यूनिट में जो क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर देखिए, तो चौथे यूनिट में जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा 2019 में और 2018 में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। यहाँ पर हम बहुत ब्रीफली नहीं जाएंगे क्योंकि वहाँ पर मैंने आपको मटेरियल, लेक्चर और फिर एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे तरीके से करके समझा दिया है। यहाँ पर बस हम एक ओवरव्यू देंगे, आपको रिवाइज करके दिखाएंगे किस तरीके से ये क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया जा सकता है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं, डिफाइन एक्सेप्शनल चिल्ड्रन। वहाँ पर मैंने बता, बताया था कि एक्सेप्शनल चिल्ड्रन से क्या समझते हैं आप, विशिष्ट बालक जिसको बोलते हैं, विशिष्ट बालक से आप क्या समझते हैं, है ना, इसी यही यही पूछा जा रहा है, है ना। Define exceptional children, what are the features of slow learner. Slow learner को बैकवर्ड चिल्ड्रन भी बोलते हैं। तो एक बात याद रखना, क्वेश्चन जो है हमेशा से यही पूछा जाता है, या तो जो एक्सेप्शनल चिल्ड्रन होते हैं उस जगह पर क्या कहता है, उस जगह पर यह कह दिया जाता है कि एक्सेप्शनल चिल्ड्रन जो होते हैं, यानी कि जो विशिष्ट बालक होते हैं, यानी जिसको स्पेशल चिल्ड्रन भी बोल सकते हैं, क्वेश्चन में स्पेशल चिल्ड्रन भी बोल सकते हैं, किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। चार को चार तरीके से इसको पूछा जाता है कि आप एक्सेप्शनल चिल्ड्रन से क्या समझते हैं, स्पेशल चिल्ड्रन से क्या समझते हैं, गिफ्टेड चाइल्ड से क्या समझते हैं, स्लो लर्नर से क्या समझते हैं, और उसके अलावा आप क्या कहते हैं बैकवर्ड चाइल्ड से आप क्या समझते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन इसी तरीके में आएगा। मैं आपको रिवाइज़ करा देता हूँ, मैंने बताया था पिछले वीडियो में भी बहुत अच्छे तरीके से कि एक्सेप्शनल जो चिल्ड्रन होते हैं वो चिल्ड्रन होते हैं जो सामान्य बुद्धि से, है ना, या सामान्य किसी भी तरीके से, सामान्य तरीके से वो बहुत ज़्यादा हायर लेवल का होता है या फिर लो लेवल का होता है, उसको हम एक्सेप्शनल चिल्ड्रन बोलते हैं। चाहे सीखने के बिहाफ पर हो, चाहे समझने के बिहाफ पर हो, चाहे बॉडी क्या कहते हैं ग्रोथ के बिहाफ पर हो, वो सॉरी वो सारी चीज़ों को इसमें इंक्लूड किया जाएगा। और मैंने एक चीज़ बताया था आपको, 68 परसेंट, सिक्सटी एट परसेंट देखिए यहाँ पर 68% ऐसे बच्चे होते हैं जो सामान्य बच्चे होते हैं, 27% उस सामान्य से थोड़े से लगभग आसपास में ही होते हैं, लेकिन 5% जो बच्चे होते हैं वो स्पेशल चिल्ड्रन में आते हैं या एक्सेप्शनल चिल्ड्रन में आते हैं। तो यहाँ पर आप इसके नेचर को समझ सक-, समझ सकते हो। एक्सेप्शनल चिल्ड्रन को वहाँ तो मैंने बहुत अच्छे से डिफाइन किया है, यहाँ पर इसके नेचर को समझ सकते हो, इसके क्या कहते हैं टाइप्स को समझ सकते हो, कैसे कैसे होता है ये लोग। फिजिकल डिसेबल होंगे, मेंटल डिसेबल होंगे, है ना। उसके बाद है आपका हैंडीकैप, सोशल हैंडीकैप होगा, लर्निंग डिसेबल होगा, है ना। बैकवर्ड चिल्ड्रन यहाँ पर देखिए आप, बैकवर्ड यहाँ पर जो है आपका बैकवर्ड चिल्ड्रन है ना, या स्लो लर्नर, दोनों दोनों कहा जा सकता है। तो इसको यहाँ पर नेचर पूछा हुआ है, यहाँ पर मैंने बहुत ब्रीफली तरीके से एक एक पॉइंट को ऐड कर दिया है, एक एक चीज़ों को मैंने ऐड कर दिया है, डिसलेक्सिया को भी मैंने बता दिया है। तो यहाँ पर जो है स्लो लर्नर वाला जो क्वेश्चन है, यहाँ पर ये जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपको, ये ये वाला स्लो लर्नर वाला जो पॉइंट है मैंने इससे पहले भी डिस्कस किया है, यहाँ पर बस एक तरह से रिवाइज करके दिखा रहा हूँ मैं। और भी जो पॉइंट मैंने यहाँ पर ऐड किया है उस पॉइंट को आपको अगर क्वेश्चन में नहीं है तो नहीं ये करना है, आपको ऐड करना है, बट आपको एक बार समझ लेना है। ये सारे भी किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा गया तो आप बहुत आसानी से उसको समझा सकते हैं, है ना। क्योंकि ये देखिए यहाँ पर गिफ्टेड चाइल्ड है, उसके बाद मल्टी हैंडीकैप चिल्ड्रन है। मल्टी हैंडीकैप चिल्ड्रन में कौन कौन लोग आते हैं, स्पीच, स्पीच डिफेक्ट हो बच्चे होते हैं, उसके बाद लैंग्वेज डिफेक्ट बच्चे जो होते हैं, लिमिटेड इंटेलिजेंस जो होती है, इन सारे इन सारे पॉइंट को जो डिस्कस किया जाता है वो किस में किया जाता है, वो एक्सेप्शनल चिल्ड्रन में किया जाता है, यानी कि स्पेशल चिल्ड्रन जो ऐसे होते हैं उसको इसमें डिस्कस किया जाता है। और क्या पूछा गया है इसमें, और ये पूछा गया है कि आप उसको क्या किस तरीके से, ये देखिए आप अपना क्वेश्चन देखिए आप क्या कह रहा है कि फीचर्स कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर एक्सेप्शनल चिल्ड्रन जो होते हैं, बैकवर्ड चिल्ड्रन को पूछे फीचर्स पूछे गए हैं, वो सारे फीचर्स मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दिए हैं। आप एक एक पॉइंट को यहाँ से वीडियो को पॉज करके क्या कहते हैं दोबारा से देख सकते हैं, दोबारा से समझ सकते हैं। इसके अलावा और ज़्यादा कुछ नहीं है, है ना। जैसे कि गिफ्टेड चाइल्ड होता है, उसका आईक्यू जो होता है उसका कितना होता है, 130 से लेकर के अबव होता है। लेकिन जो स्लो लर्नर होता है उसका 50 से लेकर के 70 तक ही होता है। और जो बहुत क्या कहते हैं मेंटल रिटायर्ड होता है वो अप्रोक्स 25 आईक्यू रखता है, जिसके बिहाफ पर उसको किस में रखा जाता है, एक्सेप्शनल चिल्ड्रन में रखा जाता है, स्पेशल चिल्ड्रन में रखा जाता है। और तीन तरीकों से बहुत क्वेश्चन पूछता है, डिसलेक्सिया से क्या समझते हैं, है ना, स्लो लर्नर से, बैकवर्ड चिल्ड्रन से, और फिर गिफ्टेड चाइल्ड से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। और ये सारी चीज़ें मैंने आपको 2019 के क्वेश्चन में बहुत अच्छे तरीके से, ब्रीफली तरीके से आपको समझा दिया है। उस वीडियो को देखने के बाद इसको जब इंक्लूड करेंगे तो आपका सारा कॉन्सेप्ट बहुत इजीली क्लियर हो जाएगा। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी तरह की क्वेरी हो या किसी तरह का ओपिनियन हो वीडियो के अकॉर्डिंग तो आप ज़रूर बोलिएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए इसमें क्या कहते हैं English में और हिंदी में और उर्दू में भी, तो वो सारे पीडीएफ भी मैं आपको अब प्रोवाइड करवा दूंगा। Thank you so much video देखने के लिए।